अब हम बात कर लेते हैं कि आप किस तरीके से अपने कॉइन्स को स्टेक के ऊपर लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कॉइन मार्केट कैप के ऊपर आ जाना है। यहाँ पर जो है आपको कॉस्मोस लिखना है। ये वाला जो कॉइन है आपके सामने आ जाएगा। इसका जो वेबसाइट है यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसका जो वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ स्क्रॉल डाउन करना है। Scroll down, scroll down, scroll down, सबसे नीचे आ जाना है। ठीक है, सबसे नीचे आप आ जाएंगे, यहाँ पर आपको वॉलेट दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस वॉलेट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस किस्म का एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ये जो Kepler wallet है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप Kepler wallet के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस किस्म का एक पेज ओपन हो जाएगा। इस वॉलेट को आपको जो है ऐड कर लेना है अपने ब्राउज़र में। जिस तरीके से आप मेटामास्क को यूज़ करते हैं बिल्कुल सेम तरीका है, कुछ भी चेंज नहीं है। मेटामास्क को अगर आप यूज़ करते हैं आपको पता है कि किन किन चीज़ों में आपको सिक्योरिटी का ख्याल रखना है, कौन कौन सी चीज़ें संभाल के रखनी है, तो वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर भी आपको करनी है। यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ, ये जो है मेरे एक्सटेंशन में जो है आ जाएगा। मैं आपको अभी थोड़ी देर में अकाउंट बना के दिखाऊंगा और आपको स्टेक करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो Kepler एक्सटेंशन है ये मेरे पास ऐड हो चुका है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इस किस्म का एक पेज आपके सामने आ जाएगा। आपके पास अगर वॉलेट नहीं है तो आपको क्रिएट न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर ये आपसे पूछेगा कि कितने वर्ड आप संभाल सकते हो। अगर 12 वर्ड्स को आप संभाल सकते हो तो ये जो 12 वर्ड्स हैं इनको आपने संभाल के रख लेना है, क्योंकि ये अगर आपने गुमा दिए तो आपके वॉलेट में जो भी फंड्स हैं उनको आप कभी भी एक्सेस नहीं कर पाएंगे। या फिर अगर ये 12 वर्ड्स किसी के हाथ लग गए तो वो आपके वॉलेट का मालिक बन जाएगा, आपके वॉलेट में जो कुछ भी है उसको उठा के गुम हो जाएगा। ठीक है, तो आपकी मर्ज़ी है, आप 12 वर्ड्स संभाल सकते हैं या 24 वर्ड्स संभाल सकते हैं। मैं जो है इसको कहता हूँ कि भाई 24 वर्ड्स मुझे दे दो ताकि सिक्योरिटी जो है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहे। तो मैंने 24 वर्ड्स को यहाँ से कॉपी कर लिया। फ़िलहाल के लिए मैं इसको यहाँ पर जो है पेस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि ये जो वॉलेट मैं बना रहा हूँ सिर्फ़ और सिर्फ टेस्टिंग के लिए बना रहा हूँ, वैसे भी मैं इसको यूज़ नहीं करने वाला। तो यहाँ पर मैंने फ़िलहाल लिख दिए हैं आपको समझाने के लिए। ये जो है आपको सेव करके रख लेना है पेपर कॉपी पे, अच्छे तरीके से किसी अच्छी जगह पर रख लेना है। यहाँ पर जो है आपको नाम लिख लेना है, जैसे कि मैं लिख देता हूँ GMR। ठीक है, कुछ भी नाम आप दे सकते हैं अपने वॉलेट का। यहाँ पर आपको पासवर्ड चूज़ करना है, मैं जो है लिख लेता हूँ। तो दोस्तों पासवर्ड जो है मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब जो है मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। ये कह रहा है कि भाई ये जो वर्ड्स हैं आपने जो 24 वर्ड्स लिए थे उनको जो है आपको step by step sequence wise जो है सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देख लेता हूँ सबसे पहले कौन सा था, डाइवोर्स। ओ my God, कितना खतरनाक वर्ड आ गया है, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो डाइवोर्स है इसके ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद क्या है, कैक्टस। तो इस तरीके से जो है आपको ये सारे के सारे टिक मार्क कर लेने हैं। जैसे कि यहाँ पर तीसरे नंबर पर क्या है, फिल्म। तो ये सारी चीज़ें मैं कर लेता हूँ। आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ उसके ऊपर क्लिक करना है। फिल्म कहाँ गया, फिल्म कहाँ गया, ओ my God, film नहीं दिख रहा यार, ये रहा, ये फिल्म आ गया। तो ये सारी चीज़ें मैं कर लेता हूँ अभी, ठीक है। तो दोस्तों सारी चीज़ें मैंने सीक्वेंस के साथ जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर दी हैं। अब जो है मैं रजिस्टर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरा वॉलेट जो है यहाँ पर बन चुका है। यहाँ पर डन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। ये जो वॉलेट है इसको मैं ओपन करके आपको दिखा देना चाहता हूँ। जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो वॉलेट है वो बिल्कुल रेडी है। यहाँ पर जो है आपका वॉलेट एड्रेस होगा, वट जो भी वॉलेट आप बनाएंगे आपका जो वॉलेट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर आपका बैलेंस होगा, यहाँ पर बताएगा कि आपके पास कितने एटम्स हैं और कितने आपने स्टेक के ऊपर लगाए हुए हैं। तो ये जो है टेस्टिंग के लिए मैंने वॉलेट बनाया था। मेरा जो पर्सनल दूसरा वॉलेट है जो कि मैंने अभी बनाया था, तो वो जो है मैं अभी ओपन कर लेता हूँ। वहाँ पर थोड़ा सा जो ATOM है मैंने अभी डिपॉजिट किया था आपको दिखाने के लिए कि आप किस तरीके से स्टेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो है मेरा पर्सनल वॉलेट है जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने 1.7 ATOM जो है अभी डिपॉजिट किया था। आपको समझाने के लिए डिपॉजिट किस तरीके से करेंगे, कुछ भी नहीं है, आपको सिंपली ये जो एड्रेस है इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है और आपका जो बाइनेंस अकाउंट है वहाँ पर चले जाना है। यहाँ पर बाइनेंस के ऊपर चले जाना है। आपके पास जो ATOM पड़ा होगा विड्रॉ के ऊपर आपको क्लिक करना है। इस किस्म का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो है आपको एड्रेस पुट करना है। जैसे ही आप एड्रेस पुट करेंगे तो ये कहेगा कि भाई ये जो आपने एड्रेस पुट किया है इसमें जो है मेमो भी चाहिए होगा, तो आपको मेमो यहाँ पर देना पड़ेगा। मैंने पर्सनली क्या किया था, मैंने कुछ भी नहीं किया था। मेरा जो वॉलेट था यहाँ पर ये जो जी एम रिंद लिखा हुआ था ये उठा के मैंने दे दिया, क्योंकि ये ऑप्शनल होता है। तो मैंने सिंपली ये जो जी एम रिंद लिखा हुआ था ये जो है मैंने उठा के इसको दे दिया, यहाँ पे पुट कर दिया और मैंने विड्रॉ कर दिया था। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मेरी विड्रॉ है वो कंप्लीट हो चुकी है। वॉलेट में मैंने आपको बैलेंस भी दिखा दिया है। अब आप इनको स्टेक किस तरीके से करेंगे, बहुत ही आसान है। स्टेक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टेक के ऊपर क्लिक करेंगे सारे के सारे जो वैलिडेटर्स हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। अब आपको मैंने पहले ही दिखाया था कि ये वाले जो वैलिडेटर्स हैं इनको आपको जो है चूज़ नहीं करना, क्योंकि इनको एयर ड्रॉप नहीं मिलेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर ये जो कॉस्मोस स्टेशन है इसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं।
तकरीबन एट से नाइन परसेंट जो है रिवॉर्ड ये आपको दे सकता है। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप मैनेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस किस्म का एक पॉपअप आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर जो है डेलीगेट का ऑप्शन होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो है नंबर ऑफ़ टोकन्स आप लिख सकते हैं, जितने टोकन्स भी आप स्टेक करना चाहते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पर पुट करें। ये जो है एक वार्निंग है कि अगर आप अभी स्टेकिंग के ऊपर लगा रहे हैं तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि जब आप अनस्टेक करेंगे तो उसको अनस्टेक होने में 21 डेज़ लगेंगे। 21 डेज़ तक जो है आप इन टोकन्स को सेल नहीं कर पाएंगे। एक तरीके से आप यूँ समझ लें कि आप जो है इनको लॉक कर रहे हैं 21 डेज़ के लिए। जैसे ही मैंने यहाँ पर डेलीगेट के ऊपर क्लिक किया तो ट्रांजैक्शन चली गई Kepler के ऊपर। सबसे पहले मुझे यहाँ से इसको अप्रूव करना है। फ़ीस आप देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट टू वन डॉलर जो है फ़ीस लग रही है, डॉलर्स में बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इसको हाई कर लेता हूँ, ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री डॉलर्स जो है फ़ीस में लग रही है। ATOM जो है बहुत ही ज़्यादा कम लग रहा है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन ATOM लग रहा है। तो अप्रूव यहाँ से कर देता हूँ। जैसे ये ट्रांजैक्शन मुकम्मल हुई, मतलब कि अप्रूव हो गया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टेक में कितना लिखा हुआ आ रहा है, वन पॉइंट सिक्स एटम्स जो है स्टेक्ड हो चुके हैं, ठीक है। उसका जो परसेंटेज है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना परसेंट जो है मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, एट पॉइंट नाइन परसेंट, यूँ समझ लो कि नाइन परसेंट का ये रिटर्न दे सकते हैं। लेकिन स्टेकिंग के ऊपर लगाने से आपको नए नए एयर ड्रॉप मिल सकते हैं। एक चीज़ आपको ख्याल रखना है कि अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो सबसे पहले आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि ये जो डिसेंट्रलाइज चीज़ें हैं इनको आप किस तरीके से मैनेज करेंगे। सिक्योरिटी के बारे में आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपकी जो छोटी सी गलती है वो आपके सारे के सारे जो फंड्स हैं उनको ज़ाया कर सकती है। या फिर अगर आपका जो सॉफ्टवेयर है, आपका जो कंप्यूटर है, उसमें कोई ऐसा वायरस वायरस है तो भी जो है आपके फंड्स जो है रिस्क में चले जाएंगे। तो इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है जब भी आप डिसेंट्रलाइज चीज़ों को यूज़ करें। तो इसका मतलब ये होता है कि हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने ख़ुद ले ली है, ठीक है। कल को अगर आप किसी गलत वेबसाइट के ऊपर चले गए, गली गलत एप्लीकेशन आपने यूज़ कर ली, वायरस जो है आपके कंप्यूटर में आ गया, अलग-अलग तरीके से जो है अटैक्स होते रहते हैं। तो इन चीज़ों का आपको थोड़ा सा ख्याल रखना है।